आप भी यदि अपने मोबाइल को, स्मार्टफोन को CCTV camera में तब्दील करना चाहते हैं तो आपको ये video पूरा देखना होगा और आपको समझना होगा कि कैसे आप अपने मोबाइल, स्मार्टफोन को CCTV कैमरे में कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं कि यह CCTV कैमरे की तरह काम करे। और इस पर बहुत ही अच्छी आपको तरीका बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा, बहुत ही आसान तरीका, जिसके कारण आप ये video लास्ट तक देखिए और समझ में आएगा आपको कि आप अपने मोबाइल को कैसे CCTV कैमरे में बदल सकते हैं। और कहीं भी आप बैठकर दुनिया के किसी भी कोने में आप अपने मोबाइल को देख सकते हैं, अपने दुकान को नज़र रख सकते हैं, कहीं भी कोई भी दिक्कत विदाउट डाउनलोड करना होगा, जो कि एप्लीकेशन आपके स्मार्टफोन को CCTV camera बना देगा और आप किसी दूसरे लैपटॉप या CCTV कैमरे से उसे देख सकते हैं। तो सबसे पहला ऐप है क्या, IP Webcam. ये देखिए जो हमारे स्क्रीन पे दिख रहा है IP Webcam, इसका जो लोगो है, इमेज है, आप इसको अच्छे से देख लीजिए। आपको इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं प्ले स्टोर से आपको करना क्या होगा, ठीक। तो आपको जाके सर्च करना होगा IP Webcam, ठीक। इस ये देखिए पहला ऑप्शन आ गया IP Webcam का, आप इसी पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने पर क्या करना पड़ेगा, ये हमारे में पहले से इंस्टॉल है इसलिए ओपन और अनइंस्टॉल का ऑप्शन दे रहा है, ठीक। ये लोगो आप चेक कर लीजिए, यहाँ पे देखिए 10 मिलियन डाउनलोड्स हैं, 4.2 की रेटिंग है, मतलब बहुत अच्छी डाउनलोडिंग भी है और बहुत अच्छी रेटिंग भी है। तो इसमें आपको कोई भी असुविधा नहीं होने वाली है और ना ही कोई फेक video है। ये आपको पूरा देखना है तभी आप समझ में आएंगे और आप पूरा देखिए तभी आप इस पर काम करिएगा, ठीक। तो ये ओपन कर लीजिए, ठीक। जैसे ही आप ओपन करेंगे इसको, चलिए अब देख लेते हैं कि कैसे इस एप्लीकेशन के थ्रू अपने स्मार्टफोन को हम CCTV camera कैसे बनाएंगे। तो अब आपको ओपन करना है इस एप्लीकेशन को और यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है। तो आपको किसी भी ऑप्शन से छेड़खानी नहीं करनी है, आपको सीधे-सीधे स्क्रॉल करते जाना है और नीचे आ जाना है। क्या है कि इन ऑप्शन से अपने को कोई मतलब नहीं है, हमको जो मतलब है वो है सबसे नीचे वाले ऑप्शन से, ठीक है। स्टार्ट सर्वर, ये एक तर, सर्वर की तरह काम करता है, ठीक। जैसे आपको पता होगा कि जो CCTV camera होता है उसमें भी राउटर सर्वर का ही यूज होता है। तो इस सर्वर पर हमको स्टार्ट सर्वर पर क्लिक कर देना है और यस या नो में यस करना है और एक 400 केबी की फाइल डाउनलोड होगी, ठीक। जो 400 केबी की एक फाइल डाउनलोड होगी, आपको उस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे तो हमारी स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, how do I connect और दूसरा है एक्शंस, ठीक। तो ये देखिए जो अपना स्मार्टफोन है वो CCTV कैमरे की तरह शो होने लगा। ये देखिए video दिखने लगा लाइव, एकदम लाइव, ठीक है। तो अब अपने को क्या करना है कि यहाँ पे जो दो ऑप्शन दे रहा है, हाउ डू आई कनेक्ट और एक्शंस, तो अपने को एक्शन पर क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि आप किसी दूसरे मोबाइल पर, या कि आप ये समझ लीजिए सीधे सी कि ये आप मोबाइल जब CCTV camera बना देंगे, एक नॉर्मल मोबाइल चार पाँच हज़ार की खरीद कर या कि कोई पुराना मोबाइल, तो आपको वो मोबाइल वहीं पे रख देना है, ठीक है। तो ये देखिए जैसे ही आपने एक्शन पर क्लिक किया तो ये आपको कई ऑप्शन देता है, ठीक है, एलईडी की तरह toggle LED, fade, share IP। तो आपको क्या करना है, कॉपी आईपी टू क्लिपबोर्ड, ठीक। तो ये जो आप समझ लीजिए कि आप ये जो CCTV camera बना देंगे जिस मोबाइल को, उसको उसी कमरे में रख देंगे, वहीं पे रख देंगे, और आप दुनिया में कहीं भी घूम रहे हों तो इसकी IP एड्रेस के थ्रू आप वहां से अपने मोबाइल, लैपटॉप, किसी दूसरे डिवाइस से देख सकते हैं लाइव कि वहां पे क्या हो रहा है करंट टाइम पे। तो यहाँ पे आप शेयर आईपी के थ्रू IP एड्रेस को शेयर कर देंगे व्हाट्सएप किसी के थ्रू, ठीक। और यहाँ पे देख लीजिए लिखा है कॉपी आईपी टू क्लिपबोर्ड, इसी को अपने को क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि ये जो IP एड्रेस है इसको आप कॉपी कर लेते हैं, इसकी IP एड्रेस को, ठीक, या कि शेयर कर दीजिए जो भी आपको मन हो, ठीक। हम शेयर करते हैं तो शेयर के थ्रू आप किसी के थ्रू भी शेयर कर सकते हैं, बहुत सारे मीडिया हैं, ठीक। अगर कॉपी करते हैं कॉपी टू क्लिपबोर्ड तो कॉपी हो गया, तो जैसे ही हमने कॉपी कर लिया तो बैक आ गए, ठीक। तो इसी को आप देख लीजिए फिर से कि अगर हम वो शेयर भी करते हैं या कॉपी करते हैं तो उसका IP एड्रेस एक्शन के थ्रू, एक्शन में जाएंगे, एक्शन के बाद कॉपी आईपी टू क्लिपबोर्ड पे क्लिक करना है। अब जैसे ही हमने ये copy to IP to clipboard कर लिया, ठीक। अब आप ये ध्यान से देखिएगा कि करना क्या है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर कमेंट में बोलेंगे कि ये video सही नहीं है, और video 100% प्रूफ है। हमने जैसे ही कॉपी किया, ठीक, अब कॉपी करने के बाद हम इसे एक नए मोबाइल पे, ठीक, ओके I get, ठीक, अब हम नॉर्मल ओपन करते हैं। अब जैसे ही आप ये किसी दूसरे मोबाइल पे या किसी लैपटॉप पे वो IP एड्रेस डालेंगे तो ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि करना क्या है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये IP webcam camera का जो IP एड्रेस है, जहाँ पे हमने लाइव कर दिया और रन इन बैकग्राउंड, यानी कि हमने इसे बैकग्राउंड में रनिंग के लिए छोड़ दिया है, वहीं पे जहाँ पे कॉपी टू क्लिपबोर्ड का ऑप्शन था वहीं पे रन इन बैकग्राउंड का ऑप्शन भी आ गया था, ठीक, वहीं पे क्लिक कर दिए। अब आप किसी ब्राउजर पे ओपन कर लीजिए और क्लिक कर, यहाँ पे जो IP एड्रेस आपने कॉपी किया था उसी को पेस्ट कर देना है, ठीक है। और जैसे ही आप सर्च करेंगे तो ये आपको सीधे IP webcam के डैशबोर्ड पे पहुंचा देगा। अब आपको यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग मिलेंगी, आपको कुछ नहीं करना है। आपको सबसे पहले ऑप्शन पे देखिए ऊपर जो लिखा है जावा स्क्रिप्ट, आपको इस जावा स्क्रिप्ट पे क्लिक करना है। तो आप जैसे ही जावा स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वीडियो रन मतलब चालू हो जाएगा। यहाँ पे आप उस मोबाइल का देख सकते हैं वीडियो जहाँ पे ये मोबाइल आप रख देंगे। और ये मोबाइल आपको वही मोबाइल यूज करना है जो चार पाँच हज़ार के आसपास आता है, क्योंकि ज़्यादा कॉस्टली तो फिर CCTV camera ही लगवा देंगे आप। तो ना CCTV camera लगा के आप चार पाँच हज़ार की मोबाइल या कि कोई पुरानी मोबाइल पड़ी हो तो आप उस पर ये यूज अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप हम लाइव देख सकते हैं, देखिए हाथ हम दिखा रहे हैं, ठीक, ये हाथ रहा। तो ये आप समझ लीजिए कि ये लाइव है, एकदम परफेक्ट वीडियो है। इसमें आप कोई भी शक मत करिए कि ये वीडियो फेक है, ये एकदम कंफर्म वीडियो है। आप जो स्टेप बता रहा हूँ वही स्टेप कर लीजिए, ठीक। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, नाम दे सकते हैं, ठीक। आप इसे एक घंटे दो घंटे के लिए भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, जितने टाइम के लिए आप चाहें कि कितने आवर का हमें वीडियो चाहिए उतने आवर का दो घंटे, एक घंटे, दस मिनट, पाँच मिनट, उतने मिनट का वीडियो आप बन जाएंगे। टेक फोटो यानी आप फोटो भी ले सकते हैं, जहाँ पे ये वीडियो चलेगा, इस रिकॉर्डिंग होगा, वहाँ का आप फोटोज भी ले सकते हैं, कहाँ पे क्या कैसे हो रहा है। इससे आपको क्या होगा, आपके दुकान में, किसी छोटी सी ऑफिस में या कि नॉर्मल जगह पे आप ये मोबाइल का काम कर सकते हैं, एक दो दिन, चार दिन, जितने दिन चाहें, ठीक है। इसमें बहुत सारे सेटिंग भी हैं, आप इसमें जूम करके देख सकते हैं। जैसे बहुत सारे वीडियोज हैं तो आप कहाँ पे कैसे जूम करके देखना चाहते हैं जूम कर सकते हैं, ठीक। क्वालिटी मतलब बढ़ा सकते हैं कि कितनी क्लियर दिखनी चाहिए, कितना ब्लर दिखना चाहिए। साथ में हम आपको इसमें बहुत सारी चीज़ बताने वाले हैं कि आप इसके बहुत ही फायदे हैं। इसमें जैसे आप बैक, बैक कैमरा या फ्रंट कैमरा ये यूज करना चाहते हो तो वो सब यूज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको दो दो कैमरे का ऑप्शन दिखेगा, बैक कैमरा, फ्रंट कैमरा। आप बैक पे क्लिक करेंगे तो बैक हो जाएगा और फ्रंट पे तो फ्रंट कैमरा। अभी हमने जो यूज किया है वो बैक कैमरा यूज किया है, आप फ्रंट कैमरा भी यूज कर सकते हैं। ये आपको बताना पड़ेगा इसको कि आपको करना क्या है, मतलब बैक कैमरा यूज करना है कि फ्रंट कैमरा यूज करना है, तब तो ये आपको बता पाएगा कि कौन सा कैमरा यूज करना है। इसमें एडवांस सेटिंग में भी और बहुत सारे आप सेटिंग के यहाँ मतलब बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है। IP webcam के थ्रू आप अपने मोबाइल को CCTV camera बना सकते हैं और बन गया है। ये देख लीजिए, लाइव हम दिखा रहे हैं। तो कोई भी बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आप अपने दुकान में या ऑफिस में नहीं चाहते CCTV camera लगवाना, नॉर्मल टेम्परेरी कुछ दिनों के लिए ही यूज करना चाहते हैं, तो आप इस तरह से IP webcam के थ्रू एक मोबाइल को, सस्ते मोबाइल या महंगी मोबाइल जैसी भी आपके पास कंडीशन हो, ठीक, आप समथिंग पंद्रह से बीस हज़ार रुपये का कैम मतलब CCTV camera आ जाता है, आप उस हिसाब से यूज कर सकते हैं। अगर आप नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल को ही CCTV camera क्यों नहीं बना लेते हैं। आप अपनी दुकान पर नज़र रख सकते हैं, कहीं भी दस बीस मिनट के लिए भी गए तो आप कम से कम ये हो सकता है किसी के थ्रू तो उस पर विश्वास हो जाएगा कि हाँ ये बंदा कैसे चलाता है, आपकी दुकान कैसे मेंटेन करता है। तो इस तरह की आपको वीडियो यदि चाहिए और बहुत सारे टेक्निकल वीडियो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे आपको। तो आप इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस तरह की वीडियो शेयर करिए ताकि उनको भी टेक्निकल नॉलेज मिले। और कमेंट में बताइए कि आप किस ज़िले से हैं, क्या हैं और क्या-क्या जानकारी और आपको चाहिए, किस पर आपको वीडियो बनाएं। और सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। तो धन्यवाद।